अगर मुझसे कोई पूछेगा कि सबसे बेस्ट एफपीएस मॉड कौन सा है तो मेरा सिंपल सा जवाब रहेगा vulkan mod. वैसे तो मैंने बहुत सारे FPS booster mods try किए हैं, लेकिन उनमें से सबसे बेहतरीन मॉड मुझे सिर्फ और सिर्फ vulkan mod लगा, क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। इसमें मुझे 100 या 150 FPS नहीं बल्कि मुझे 200 प्लस FPS देखने को मिल रहे थे और एवरेज में मुझे 150 FPS देखने को मिल रहे थे। तो आप यहीं से सोच सकते हैं कि हमारे ये जो vulkan mod कितना ज़्यादा अच्छा है, हमारा कितना ज़्यादा pojav launcher को ऑप्टिमाइज़ कर सकता है। और इतना ही नहीं, अगर हम लोग इसके सेटिंग्स को अच्छे तरीके से मिनिमाइज़ करें तो हम लोग को और भी ज़्यादा FPS देखने को मिल जाते हैं। इसलिए आज की वाली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस vulkan mod को हम लोग कैसे अपने pojavlauncher में इंस्टॉल कर सकते हैं और इसके सेटिंग्स भी बताऊँगा जिसके थ्रू हम लोग को और भी ज़्यादा FPS देखने को मिल जाएंगे। सो मॉड की लिंक तो हमें कमेंट सेक्शन में पिन मिल जाएगी, तो आप वहां से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आपको इसे एक्सट्रैक्ट करना अपने जेड आर्चीवर में। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फाइल मिलेगा, उस फाइल के अंदर आपको तीन फाइल्स मिलेंगे, कॉन्फ़िग, मोड और ऑप्शन की। इन तीनों फाइल्स को आपको यहाँ से कट या कॉपी करना है। मैं यहाँ से कॉपी करूँगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपको अपना डिवाइस मेमोरी में जाना है, फिर आपको एंड्रॉयड में जाना है। एंड्रॉयड में जाने के बाद आपको डेटा में जाना है। डेटा के अंदर आपको pojav launch का फोल्डर मिलेगा, उस pojav launch के फोल्डर के अंदर आपको फाइल्स में जाना है, फिर माइनक्राफ्ट के अंदर सिंपल से इसे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको एक पॉपअप आएगा जो आपको रिप्लेस करने को बोलेगा, आप रिप्लेस कर देना। रिप्लेस करने के बाद यहाँ पर आपके सारे के सारे मॉड्स इंस्टॉल हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको 20 मॉड्स इंस्टॉल हो चुके हैं। अब आपको अपना pojavlauncher ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले तो अपना फैब्रिक जो है वो इस इंस्टॉल कर लेना है। 1.20.1 का फैब्रिक आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में सबसे पहले आपको अपना जो, अ, रेजोल्यूशन स्केलर है उसे आपको मतलब मिनिमाइज़ करना है। तो मैं यहाँ पर अपना सबसे पहले रेजोल्यूशन स्केलर जो है इसे जाके 55 के तक मैं कर देता हूँ, 55 तक बहुत है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो तीन ऑप्शंस दिख रहे हैं उनमें से आपको फर्स्ट दो ऑप्शंस को ऑन करना है, लास्ट वाले ऑप्शन को ऑफ रखना है, ठीक है। ये करने के बाद आपको बैक आना है। उसके बाद आपको अपने जावा ट्वीक्स में जाना है और वहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रन टाइम सेलेक्ट करना है जो है इंटरनल 17, इसे सेट डिफ़ॉल्ट कर लेना। उसके बाद आप बैक आइए और यहाँ पर आपको अपना मेमोरी एलोकेशन सेलेक्ट करना है। तो मेमोरी एलोकेशन तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आपके पास एक लो एंड डिवाइस है तो आप 750 रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपका जो ये मॉड है वो ऑप्टिमाइज है तो आपका अच्छा खासा FPS आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको वापस से बैक आना है। बैक आने के बाद आप सिंपल से अपना जो फैब्रिक वर्जन है उसे आप सेलेक्ट करके आप खेल सकते हो और आप ध्यान रख के इसे 1.20.1 में ही ओपन करना। उसके बाद प्ले करने के बाद यहाँ पर आपको शायद थोड़ा सा टाइम लग सकता है ओपन होने में, क्योंकि कुछ टास्क्स है जिसके थ्रू आपका जो वर्जन है वो डाउनलोड होगा, आपका फैब्रिक पूरी तरीके से इंस्टॉल होगा। इंस्टॉल होने के बाद सिंपल से आपका जो गेम है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपका गेम ओपन हो, आपको सबसे पहले आपको अपना ऑप्शंस में जाना है और कुछ सेटिंग्स जो मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको देख लेना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो सेटिंग्स में जाना है। वीडियो सेटिंग्स में आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। आपको ज़्यादा कुछ नहीं, जो सबसे पहले आपका जो ब्राइटनेस है आप इसे फुल कर देना। फुल करने के बाद यहाँ पर आपका ब्राइट दिखाएगा, आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको डिस्टॉर्ट डिस्टॉर्शन इफेक्ट देखने को मिलेगा, आपको इसे पूरी तरीके से ज़ीरो पे कर देना है और एफ ओ वी इफेक्ट को भी हम लोग को पूरी तरीके से ज़ीरो में कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर ग्राफिक्स में जाना है। ग्राफिक्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको कुछ और सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको जैसे मेरे सेटिंग्स है आपको वैसे ही आपको कॉपी कर लेना है अपने pojavlauncher में। उसके बाद आपको अदर्स में जाना है। अदर्स में थोड़ा मेन काम है, यहाँ पर आप ध्यान रखना, आपको जो ऊपर वाले दो ऑप्शंस देखने को मिल रहा है आपको इसे पूरा फुल कर देना, पूरा आप एंड तक इसे ले जाइए यहाँ पर जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शंस में ऑफ और ऑन कर रहा आप इसे कॉपी कर लीजिए, जैसा मैंने आपको दिखाया आपको उसी तरीके से आपको अप्लाई कर देना है और उसके बाद डन के ऊपर क्लिक कर देना है। डन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सारे सेटिंग्स हो चुके हैं। अब आपको सिंपल से अपना जो वर्ल्ड है वो क्रिएट कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि मेरा जो गेम है थोड़ा देर हो चुका है मैंने इसे इंस्टॉल किए हुए। आप देख सकते हैं कि मेरा जो FPS है बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो चुका है। मेरा जो FPS है बहुत ज़्यादा, यही कुछ डेढ़ सौ तक के FPS आपको देखने को मिल रहे हैं और आपको उससे ज़्यादा भी FPS अगर देखने को मिलेगा अगर आप कोई रिकॉर्डर यूज़ नहीं कर रहे हो, क्योंकि मैं तो रिकॉर्डर यूज़ कर रहा हूँ, इसकी वजह से मेरा जो FPS है बहुत कम देखने को मिले, लेकिन तब भी रिकॉर्डर के थ्रू भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे FPS देखने को मिल रहे हैं। एक सौ चालीस FPS हमारे एवरेज में जा रहे हैं, मतलब कि हमारा जो गेम है वो बहुत अच्छे तरीके से स्मूथ रन कर रहा है। सो, आशा आपको ये वाली वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको इस मॉड के बारे में थोड़ी क्वेरीज है या फिर कोई प्रॉब्लम आ रही तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और मिलता हूँ आपसे नई और अगली वीडियो में, तब तक के लिए Goodbye.